नमस्ते, मैं हूं Dev, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम देखेंगे किस तरह से किसी भी सैंपल, किसी भी लूप को अपने प्रोजेक्ट की टेम्पो से मैच करें या सिंक करें। हम देख रहे हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट की जो टेम्पो है वो है 90। मैं यहाँ पर लूप लेता हूँ, बीट इंटरनल, ओके। यहाँ से मैंने कोई भी एक लूप ली है, यहाँ रखी, आइए सुनते हैं। अब ये मैच नहीं हो रही, क्यों? क्योंकि नीचे वाले की टेम्पो अलग है। अब आपके पास दो तरीके हैं। पहला तरीका, यहाँ पर लिखा ही है 60। अगर तो यहाँ पर हमें मालूम है कि लूप की टेम्पो क्या है, double click, time, right click, auto detect, type in BPM 60। क्यों? क्योंकि मेरी लूप जो है उसकी जो टेम्पो है वो 60 है। एंटर, और जो मैंने पिच है, राइट क्लिक, रीसेट। आइए सुनते हैं। दूसरा तरीका, मान लीजिए आपको मालूम ही नहीं है कि आपकी लूप की टेम्पो क्या है, फिर आप उसे किस तरह से मैच करेंगे। हमारे सामने यहां पर एक बटन है स्ट्रेच, इसे किया मैंने ऑन, थोड़ा जूम किया, इसे पकड़ा, ऑल्ट प्रेस किया और बिल्कुल ऑल्ट प्रेस एकदम यहां, डबल क्लिक, पिच रीसेट। सुनते हैं। मुझे यहां 4 बार तक चाहिए, स्ट्रेच मेरा ऑन है, इसे पकड़ा और यहां तक ले गए। तो इन दो तरीकों से आप किसी भी लूप, किसी भी सैंपल को अपने प्रोजेक्ट की टेम्पो के साथ सिंक कर सकते हैं। ये मेरा YouTube है, youtube.com/devnextlevel, इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे 2 मिनट ट्यूटोरियल आपके सामने और भी आते रहेंगे। ये मेरा Facebook है, facebook.com/devnextlevel, इस पेज को ज़रूर लाइक कीजिए। और ये मेरा Instagram है, instagram.com/devnextlevel, मेरे ज़्यादातर अपडेट्स यहीं पर आते हैं। और ये मेरा Soundcloud, soundcloud.com/devnextlevel, मेरी ज़्यादातर साउंड्स यहीं पर आती है, सुन सकते हैं। मिलते किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev साइनिंग आउट, नमस्ते।